राधे कृष्णा, आप सभी को राधे राधे। शरद पूर्णिमा है आज और शरद पूर्णिमा के दिन मैंने अपने घर की चौखट दहलीज की पूजा की है। तो ये दहलीज की पूजा हमें तीज त्यौहार पे हमेशा करनी चाहिए और अब कल से कार्तिक शुरू हो जाएंगे तो कार्तिक में विशेष तिथियों पे या आप हर रोज़ भी अपने घर की दहलीज या चौखट की पूजा करते हैं तो ज़रूर करिएगा। इससे माता लक्ष्मी की कृपा हम पे बनी रहती है, हमारे घर में अन्न और धन की हमेशा बरकत रहती है। इसलिए अपने घर की दहलीज या चौखट की पूजा को करते रहना चाहिए। और दहलीज हमारे घर के जो मुख्य द्वार होता है, मेन गेट होता है, वहाँ पे भी आप कर सकते हैं। नहीं तो आप जैसे मैं रहती हूँ रेंट हाउस में फर्स्ट फ्लोर पे, तो ये मेरा मेन एंट्रेंस है, तो यहाँ पे ही मैं अपने घर की जो चौखट दहलीज है इसकी पूजा करूँगी। और देखिए मैं अपने दरवाज़ों पे सीताराम साथ में लिखती हूँ, स्वास्तिक बना के रखती हूँ, बंधन बार हमेशा बांध के रखती हूँ, आम के पत्तों को लगा के रखती हूँ। तो अपने घर की चौखट पे हमेशा ये सब चीज़ें करके रखना चाहिए। दहलीज को आप कैसे लिपेंगे ये दिखा रही हूँ। तो ये है मेरे पास गेरू, तो गेरू लाल मिट्टी होती है जिसे हम पूजा में प्रयोग में लाते हैं और ये किसी चीज़ को लीपने के काम आती है। तो देखिए गेरू जो होता है वो शुद्धता और पवित्रता का प्रतीक होता है, इसलिए यहाँ पे दहलीज को हम गेरू से रंगते हैं। आप गाय के गोबर से भी लीप सकते हैं, नहीं तो चिकनी मिट्टी होती है उससे भी लीप सकते हैं। तो जो भी उपलब्ध हो चीज़ें उनसे हम अपनी दहलीज की पूजा करते हैं। पहले जो घर हुआ करते थे उनकी जो चौखट दहलीज होती थी थोड़ी ऊंची होती थी, तो उसको लांघ के आना जाना होता था। लेकिन आजकल देखिए सेपरेट होते हैं, फ्लैट होते हैं, इनमें ऐसे कुछ नहीं होता है। इसलिए यहाँ पे हम मेन डोर जो हमारा एंट्रेंस होता है उसको लीपेंगे। और उसके बाद मैं मंदिर में आ गई, तो मैंने अपने मंदिर का जो एंट्रेंस है उस पर भी मैं इसको लीपूँगी। तो ये मुख्य दरवाज़ा जो मेरा है मंदिर का, उस पर भी मैं दहलीज पूजन करती हूँ। तो अब एक मेन डोर हो गया जहाँ से हम एंट्रेंस करते हैं घर की, और ये पूजा का मंदिर का हो गया मेरा एंट्रेंस। तो यहाँ पे भी मैं पूजा विधि वैसी करती हूँ जैसे मैं मेन डोर की करती हूँ। तो यहाँ पे भी हमने गेरू से अच्छे से रंग लिया है। तो अपने पूजा मंदिर को भी अच्छे से अपनी दहलीज को रंगिएगा, साथ में मेन डोर को भी। तो यहाँ पे दोनों को हमने अच्छे से कर लिया। उसके बाद हम इस पे चरण बनाते हैं, चरण पादुका बनाते हैं माता लक्ष्मी की। तो ये आप हल्दी से भी बना सकते हैं, आप कुमकुम से भी बना सकते हैं, नहीं तो यहाँ पे मैंने चंदन से भी बनाया। तो यहाँ लक्ष्मी माता के चरण हमने बनाए हैं, साथ में यहाँ पे स्वास्तिक भी बनाऊंगी। तो स्वास्तिक देखिए ज़मीन पे नहीं बनाया जाता, लेकिन यहाँ पे मैंने इससे गेरू से इसको रंगा है ना, तो इसलिए मैं इस पर स्वास्तिक बना सकती हूँ। इसको डायरेक्ट हम ज़मीन पे नहीं रख सकते, स्वास्तिक को ज़मीन पे कभी नहीं बनाना चाहिए, लेकिन ये हमने गेरू से रंगा है इसलिए मैं यहाँ पे बना रही हूँ। तो स्वास्तिक बना के मैंने इन पर शुभ लाभ रिद्धि सिद्धि दोनों बनाए हैं। तो दोनों तरफ मैंने यहाँ पे अपने स्वास्तिक बना लिए। तो इनकी पूजा हम आज के दिन जब करते हैं तो लक्ष्मी माता इससे अत्यंत प्रसन्न होती है, इसलिए यहाँ पे दहलीज पूजन जरूर की जाती है शरद पूर्णिमा में, साथ में कार्तिक माह में।
अब मैंने यहाँ पे अपने मंदिर के जो मेन एंट्रेंस है उस पर भी मैंने स्वास्तिक बनाया है। साथ में यहाँ पे लक्ष्मी माता के चरण बनाएंगे। तो लक्ष्मी माता के चरण जो मैं बना रही हूँ वो मैं चंदन से बना रही हूँ। तो ये अक्ष अष्टगंध जो चंदन है मेरे पास पीला वाला पूजा का, उससे मैं बना रही हूँ। मैंने मेन डोर पे जो बनाया था वो हल्दी से बनाया था, तो हल्दी से इतना अच्छे से बना नहीं था, इसलिए यहाँ पे मैं पीले चंदन से बना रही हूँ। तो गेरू के ऊपर ये पीला चंदन उभर के आ रहा है। अगर आपने यहाँ पे गाय के गोबर से लीपा या मिट्टी से, तो आप इस पर रोली से भी माता रानी के चरण बना सकते हैं। देखिए मैंने मंदिर के दरवाजे पे भी अच्छे से ये स्वास्तिक और माता रानी के चरण बना लिए। अब हम यहाँ पे पूजा करेंगे। तो पूजा के लिए हमें कुछ विशेष चीज़ें नहीं चाहिए होती, बहुत सरल तरीके से हम ये पूजा विधि करते हैं। तो यहाँ पे मिट्टी के दीपक चाहिए, तो यहाँ पे मैंने मिट्टी के दीपक ले लिए। तो यहाँ पे चार मिट्टी के दीपक रखूँगी मैं पूजा में। मैं तीन अपनी चौखट पे रखूँगी और एक तुलसी मैया की हम पूजा करेंगे आज के दिन, और चांद की पूजा करते तो उनके लिए रखा है मैंने। तो यहाँ पे पूजा की सामग्री भी मैं आपको एक बार दिखा देती हूँ। इसमें मैंने लाल गुलाब के फूल लिए माता लक्ष्मी के लिए, गणेश जी के लिए मैंने पीले फूल, अक्षत रोली, सिंदूर, साथ में वस्त्र रूपी कलावा लेंगे। तो ये सारी चीज़ें लेके हम यहाँ पे पूजा करते हैं। तो पूजा हमेशा घर के अंदर आके करनी चाहिए, दहलीज के अंदर आके हमें ये पूजा करनी है। तो शुद्ध गंगा जल से मैं माता रानी के चरणों को धो रही हूँ। तो यहाँ पे सबसे पहले माता रानी के चरणों को धोते हैं। माता लक्ष्मी हमारे घर में आगमन कर रही है, इसलिए यहाँ पे हम माता रानी के चरण को धो के उनके ऊपर सिंदूर और रोली और पीली हल्दी को अर्पण करते हैं। साथ में लाल गुलाब के फूलों को ज़रूर अर्पण करना चाहिए माता लक्ष्मी पूजन में। साथ में वस्त्र रूपी मैंने कलावा पहनाया है और यहाँ पे धूप दीप दिखाएंगे। तो इस तरीके से हम बहुत सरल तरीके से ये लक्ष्मी माता की पूजा करते हैं शरद पूर्णिमा वाले दिन। फिर हमने यहाँ पे स्वास्तिक की भी पूजा करी है। तो यहाँ पे रिद्धि सिद्धि शुभ लाभ गणेश जी भगवान सबकी पूजा करते हैं विधि पूर्वक और माता लक्ष्मी का ध्यान करते हुए हमें ये पूजा करनी होती है। अगर आपको माता लक्ष्मी का मंत्र आता है, आपके पास कोई गुरु मंत्र है, तो आप उनका भी जाप कर सकते हैं, नहीं तो आप श्रीं कह के भी इस पूजा को कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने मंदिर के जो द्वार था, मुख्य द्वार, मैंने उसकी पूजा कर ली है। और ये पूजा हमें ऐसा अंदर बैठ के करनी होती है और जब दीपक हम प्रज्वलित करते हैं तो उसकी जो लो की बाती होती है ना, हम अंदर की तरफ करेंगे। तो देखिए अब मैं बाहर की तरफ आ गई हूँ और दीपक की लो है, माता रानी के चरण जहाँ अंदर जा रहे हैं उस तरफ हमने ये दीपक की लो को रखा है माता रानी के चरणों के साथ। और इसके बाद मैं मुख्य द्वार की पूजा कर रही हूँ, मुख्य द्वार की दहलीज की पूजा कर रही हूँ। तो अंदर की तरफ ही बैठ के हम ये पूजा कर रहे हैं। तो सबसे पहले चरणों को धोया और उसके बाद हमने रोली सिंदूर अक्षत अर्पण करे, साथ में लाल गुलाब के फूल अर्पण करेंगे वस्त्र रूपी के अलावा। और यहाँ पे हमने गणेश गौरी की भी पूजा करी है। तो यहाँ पे स्वास्तिक की पूजा करते हैं वैसे ही, और यहाँ पे पीले फूलों को अर्पण करते हैं गणेश जी भगवान जी को। तो माता लक्ष्मी की विशेष पूजा जो हम करते हैं ना शरद पूर्णिमा में और साथ में कार्तिक माह में दहलीज की पूजन करते हैं, इससे माता लक्ष्मी की अत्यंत कृपा हम पे बनी रहती है। हमारे घर में अन्न धन की बरकत हमेशा बनी रहती है। इसलिए अपने घर में समय समय पे दहलीज पूजन जरूर करते रहना चाहिए।
आप सभी के साथ मैं बहुत ही सरल तरीके से पूजा पाठ की वीडियो लेके आती हूँ। बहुत ज़्यादा सामग्री की हमें आवश्यकता नहीं होती। उम्मीद करती हूँ कि आपको मेरे पूजा पाठ के वीडियो पसंद आ रहे होंगे। आपको मेरे और भी वीडियो देखने हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करके रखिएगा। आप सभी के साथ कार्तिक माह के बहुत सारे वीडियो लेके आ रही हूँ, तो जल्दी मिलती हूँ मैं आपसे एक और नए वीडियो में। तब तक के लिए बाय, टेक केयर, राधे कृष्णा।